तो दोस्तों फाइनली हमारे SAMSUNG TAB A7 में ONE UI 3.1 का UPDATE आ चुका है, जो कि हमें ANDROID 11 के साथ देखने को मिलेगा। तो दोस्तों पहले क्या था, जब हमने टैब ये परचेज़ किसी ने भी किया होगा तो उस टाइम पे जो टैब का वर्जन था ये उस टाइम पे ONE UI 2.5 में आया करता था एंड्रॉयड 10 के साथ। और अब जो हमारा टैब है उसमें एक फाइनली एक बिग UPDATE आ चुका है, जिसमें हमको टन्स ऑफ चेंजेस, हमें बहुत सारे चेंजेस देखने को मिलेंगे और बहुत सारे IMPROVEMENTS देखने को मिलेंगे परफॉर्मेंस में और कैमरा इंप्रूवमेंट, फर्दर IMPROVEMENTS हमें इसमें देखने को मिलेंगे। और ये UPDATE हमें ANDROID 11 के साथ देखने को मिलेगा, जिसका साइज़ काफ़ी बड़ा होगा, जो कि 1.65 GB के लगभग हमें देखने को मिल जाएगा, मतलब 1600 MB तक का हमें देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों इस UPDATE में क्या-क्या नया है, क्या-क्या चीज़ इंप्रूव हुई है, ये जानने के लिए हमारी वीडियो में एंड तक बने रहे। तो दोस्तों बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो दोस्तों ये हमारा सैमसंग गैलेक्सी TAB A7। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसमें UPDATE की जो नोटिफिकेशन है वो अभी तक आई है कि नहीं। तो जैसे कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पे UPDATE पोस्टपोन्डेड लिखा आ रहा है। तो जैसे ही मैं इस पर टैप करता हूँ तो यहाँ पे मेरे को जो भी UPDATE में अपने फुल चेंजेस देखने को मिलेंगे उन पर ज़रा हम एक बार नज़र मार लेते हैं। तो सबसे पहले उन्होंने विजुअल डिज़ाइन में चेंज करने को बोला है। उन्होंने ऐसा कहा है कि कुछ जो नया फील हमें देखने को मिलेगा ONE UI 3.1 में, जैसे कि नई चीज़ों में और काफ़ी ज़्यादा बड़ी चीज़ भी देखने को हमें मिलेंगे और छोटे-छोटे हमें इसमें इंप्रूवमेंट भी देखने को मिलेंगे। और हमें जो आइकन्स हैं उनका जो लुक है वो और ज़्यादा अच्छा देखने को मिलेगा और जो उनकी जितने भी आप नाम लिख के देखते हैं आइकन्स के वो हमें ज़्यादा और अच्छे देखने को मिलेंगे। रेजोल्यूशंस थोड़े से इम्प्रूव होंगे और इम्प्रूव परफॉर्मेंस हमें देखने को मिलेगी ONE UI 3.1 के UPDATE के बाद, जो कि मेमोरी एलोकेशंस आपकी जो अच्छी करेगी, जो आपकी रैम मैनेजमेंट अच्छी होगी, जिससे कि आपके ऐप्स जो हैं वो अच्छी तरह परफॉर्म करेंगे और परफॉर्म अच्छा करेंगे। और आपका जो पावर यूसेज है उसमें भी आपको अच्छी नई चीज़ें देखने को मिल जाएगी और जो बेटर कस्टमाइजेशन इसमें आपको देखने को मिलेगा, जैसे कि नई इमेज कैटेगरीज देखने को मिल जाएगी, जैसे कि डायनामिक लॉक स्क्रीन में। और आपको आप पांच एक कैटेगरीज जो हैं वो एक साथ एक बार में अप्लाई कर सकते हैं। और लॉक स्क्रीन पे आप अपना कोई विडजेट कर सकते हैं और उसमें अपना यूसेज टाइम भी देख सकते हैं उस विडजेट का। और आप अपने वॉलपेपर का एक इंटरैक्टिव प्रीव्यू भी सेट कर सकते हैं। सबसे पहले इन फीचर्स को बताने से पहले मैं आपको नीचे जाके इस UPDATE का साइज़ बता देता हूँ। दोस्तों जो हमारा UPDATE का साइज़ है वो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा six one sixteen hundred forty eight point eighty two M B का हमें देखने को मिल जाएगा। और जो सिक्योरिटी पैच लेवल है वो हमें 1 मार्च का ही यहाँ पे देखने को मिलेगा, जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ कि अभी जो हमारा सिक्योरिटी पैच लेवल है वो किस में चल रहा है। तो सबसे पहले हम सेटिंग्स में चले जाते हैं। सेटिंग्स में जाने के बाद अब हम जाएंगे हमारे अबाउट टैबलेट में। अबाउट टैबलेट में जब हम जाएंगे तो यहाँ पे आएगा सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन का ऑप्शन। जैसे ही हम सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारा जो बस हमारा वर्ज़न है वो यहाँ पे आ जाएगा। जैसे कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पे 1 मार्च 2021 का हमें वर्ज़न देखने को मिल रहा है। और अब हम जाके अपने UPDATE में और नए फीचर्स चेक करते हैं।
दोस्तों हमें बेटर कस्टमाइजेशन हमें हमारे टैब में देखने को मिल जाएगी, जिसमें कि हमें सैमसंग इंटरनेट में अच्छी तरह और नए नए फीचर देखने को मिल जाएंगे। और आप एक कॉल बैकग्राउंड और पिक्चर या वीडियो भी सेट कर सकते हैं जब आप कॉल या वीडियो कोई वीडियो कॉल जब आप रिसीव करते हैं। और आप हमेशा ऑलवेज ऑन डिस्प्ले जो आपका एडजस्ट करने का है वो आपके लिए ईजियर बन जाएगा। नए आइकन्स हमें देखने को मिलेंगे, लॉक स्क्रीन पे हमें देखने को मिलेंगे, नए विजेट्स देखने को मिलेंगे जो हम लॉक स्क्रीन पे लगा सकते हैं और अपने कंट्रोल्स और रूटीन्स को सेट कर सकते हैं। और यहाँ पे हमें एनहेंस फीचर देखने को मिलेंगे जो कि होम एंड लॉक स्क्रीन में विजेट्स का, जैसे कि मैंने आपको बताया था, यहाँ पे हमें देखने को मिल जाएगा। और जब हम स्क्रीन पे हम कहीं डबल टैप करेंगे तो एम्प्टी स्पेस हमारे जो लॉक स्क्रीन पे है वो भी भर जाएगा आराम से, वो भी फिल हो जाएगा, जो कि एक नया फीचर इन्होंने हमें देखने को दिया है, जो कि इन्होंने एक फ़ीचर को एनहेंस किया है। आप लॉक स्क्रीन पे ही क्लॉक पर टैप करके एरिया सी कर एरिया टू एरिया आप जो है कैलेंडर अपना लगा सकते हैं। कैलेंडर के साथ साथ आप अपना वेदर भी लगा सकते हैं, वेदर रिपोर्ट भी चेक कर सकते हैं लॉक स्क्रीन पे ही, और म्यूज़िक भी प्ले कर सकते हैं। और कॉल एंड चैट्स में हमें देखने को मिलेगा नए फीचर्स। आप कन्वर्जेशंस को सेपरेटली एंड नोटिफिकेशन पैनल्स में देख सकते हैं, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन पैनल की और जो है चीज़ें आपको आसान लगेंगी। और जैसे कि जो भी आपकी चीज़ डुप्लीकेट कॉन्टैक्ट्स हैं वो उनको आपको डिलीट करने में या फिर उनको मर्ज करने में और आसानी होगी। और जब आप उनको डिलीट कर देंगे तो वो जो पहले जो जब आप उन्हें डिलीट करते थे तो वो आपके ट्रैश में 15 डेज़ तक ही रहती थी, अब वो 30 डेज़ तक एक्सटेंड हो चुकी है। और मल्टीपल लिंक अकाउंट्स को हम सिंगल स्क्रीन पे ही आराम से देख सकते हैं। और ट्रैश मैसेजेस डिलीट करने के लिए आपके लिए जो लिमिट है वो उन्होंने बढ़ा दी है, जैसे कि मैंने आपको भी बताया है। Take pictures quicker with improve auto focus and auto exposure. जो हमारी पिक्चर की क्वालिटी है वो भी हमें इम्प्रूव देखने को मिलेगी। ऑटो फोकस और ऑटो एक्सपोजर हमें अच्छी एनहेंस हो देखने को मिल जाएगा। और जो पिक्चर्स होंगी वो क्विकली क्लिक होंगी और सारी चीज़ जो व्यू, एडिट और शेयर हैं वो ज़्यादा आप अच्छी तरह गैलरी से कर सकते हैं। और फाइंडिंग पिक्चर्स और फाइंडिंग वीडियोस आप आराम से फीचर्स और कैटेगरीज आप आराम से गैलरी में सर्च कर सकते हैं। और एडिटेड पिक्चर्स जो है आप उनको रिवर्ट टू ओरिजिनल वर्जन्स कर सकते हो एनी टाइम। आप कभी भी एक साल बाद, दो साल बाद, कभी भी जब तक आप पे टैब रहता है तब तक आप उसको रिवर्ट कर सकते हैं किसी भी टाइम पे। और सेटिंग में आपको नया सिंपलर और अच्छा फील देखने को मिलेगा। जो आपका सैमसंग अकाउंट है वो टॉप पे दिखाई दे जाएगा और जो हमारा होम स्क्रीन है वो हमें अच्छे से एक्सेस कर पाएंगे। और जो हमें जो काफ़ी अच्छी सेटिंग्स इसमें और हमें देखने को मिल जाएंगी और जो हमारा सेटिंग्स ढूंढने का जो टाइम है वो भी हमारा एक कम हो जाएगा। प्रोडक्टिविटी में हमें नए रूटीन्स हम इसमें ऐड कर दिए गए हैं। इन इंटरनेट हम अपना स्टेटस और नेविगेशन बार्स को हम हाइड कर सकते हैं, जिससे कि हमें immersive experience and quickly इमर्सिव एक्सपीरियंस मिले और हम पेजेस को क्विकली ट्रांसलेट कर सके। ये जो अपडेट है आपके पर्सनल डाटा को कुछ भी अफेक्ट नहीं करेगा, लेकिन आप अच्छा होगा कि अगर आप अपना जो डाटा है उसको बैकअप करके रख लें, अगर एक परसेंट वो हो जाता है तो। तो अब हम इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पे ओके कर देता हूँ। दोस्तों फाइनली जो हमारा Samsung Galaxy Tab A seven है वो अपडेट हो चुका है। तो अब ज़रा हम इसको ओपन करके देख लेते हैं कि हमें क्या क्या इसमें नए चेंज देखने को मिले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको एक बहुत ही मेजर चेंज के बारे में इसमें बताऊँ तो जैसे कि अगर मैं इसके लॉक स्क्रीन पे जाता हूँ तो सॉरी यहाँ पे मेरा फेस अनलॉक एकदम से पकड़ रहा है, तो मैं ज़रा इसको बंद कर देता हूँ एक बार। तो ज़रा मैं आपको दिखाता हूँ। तो जैसे ही मैं यहाँ पे ओपन करता हूँ, जैसे कि हमें यहाँ पे एडजस्ट करने का ऑप्शन मिल जाता है, हमको बीच में हाथ ले जाने की ज़रूरत नहीं होगी। जैसे ही हम यहाँ पे टैप करेंगे हम हम यहाँ से अनलॉक कर सकते हैं, और अगर हम दूसरी साइड पे टैप करते हैं तो दूसरी साइड पे हम आराम से लॉक कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पे टैप करने से बीच में भी आ जाता है और साइड में भी चला जाता है। जो उनसे भी साइड आप रखना चाहते हैं वहाँ पे आप टैप कर सकते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा फेस रिकॉग्निशन डजंट मैच, तो यहाँ पे आप इसको रिफ्रेश पे करके दोबारा फेस रिकॉग्नाइज अपना कर सकते हैं, जो कि ये फीचर इसमें पहले नहीं था, जो कि मुझे इसमें काफ़ी अच्छा लगा है। और मुझे जो अपना टैब है वो काफ़ी स्मूथ और काफ़ी फास्ट लगा है। ये मैं आपको अपना एक पर्सनल एक्सपीरियंस बताना चाहूँगा। जैसे कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पे इसका जो बैकग्राउंड है वो ग्रे हो चुका है। पहले इसका बैकग्राउंड कुछ अलग तरीके का हुआ करता था, जैसे कि मैं आपको दिखा दोस्तों ये एक स्क्रीनशॉट है जिस तरीके का बैकग्राउंड हमारा पहले हुआ करता था, जैसे कि मैंने आपको दिखाता हूँ, जैसे कि देख सकते हैं आप ये एक स्क्रीनशॉट है। और यहाँ पे हमारा सामने तो ज़्यादा कुछ चेंज मुझे देखने को नहीं मिला है। जैसे कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पे पहले हमारा ब्लैक हुआ करता था पीछे, और अब अगर मैं अपना बैकग्राउंड देखूँ तो यहाँ पे हमें एक ग्रे देखने को मिल रहा है। और अगर मैं आपको बताऊँ इसमें तो जो हमारा मिनिमाइज़ का बैकग्राउंड था वो पीछे पहले ब्लैक और ग्रे टाइप हुआ करता था, और यहाँ पे हमें बिल्कुल ग्रे और थोड़ा सा ट्रांस ट्रांसपेरेंसी इसकी बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। और अगर मैं आपको इसके बारे में बताऊं तो जो हमारा नोटिफिकेशन पैनल कुछ इस तरीके से हुआ करता था, और सेटिंग्स का जो हमारा ऑप्शन था वहाँ पे सिर्फ सेटिंग्स और पावर ऑफ का ऑप्शन ही आया करता था। अब मैं आपको अगर दिखाऊं इसमें तो जैसा कि आप देख सकते हैं अगर मैं यहाँ पे रखता हूँ तो पावर ऑफ का वो ऑप्शन हट गया और सिर्फ सेटिंग्स का यहाँ पे रहता है। और अगर मैं इसको ऐसे करता हूँ जैसे मैंने उसमें किया हुआ था तो यहाँ पे एक नए ऑप्शन मुझे देखने को मिल गए हैं। और इसका थोड़ा सा जो लुक है वो थोड़ा सा ब्लैक एंड वाइट मुझे थोड़ा सा और ज़्यादा देखने को मिल गया है। जैसे कि कंपैरिजन अगर इसके में किया जाए तो जैसे कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पे जो बटन्स हैं इसमें ब्लू कलर के हैं, और इसमें अगर मैं जो भी बटन्स हैं वो थोड़े से डार्क ब्लू हैं, और जो बटन्स इनेबल नहीं है वो उसमें हल्के से ज़्यादा डार्क ब्लैक थे, इसमें उतना ज़्यादा ब्लैक नहीं है, जैसे कि आपको दिख रहा होगा इन बटन्स में। और एयरप्लेन मोड में मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ कि कौन सा एयरप्लेन मोड में कैसा लगता है अभी ये, और एयरप्लेन मोड ये रहा। तो थोड़ा सा मुझे अंतर इसमें यहाँ पे देखने को मिला है, जो मेरे को मेजर चेंज देखने को मिला है। और एक इसमें जो उन्होंने काफ़ी अच्छा चेंज ला के इसमें उन्होंने मुझे दिया है वो है इसकी कैमरा क्वालिटी इम्प्रूवमेंट।
तो दोस्तों पहले इसका कैमरा काफ़ी ख़राब था और अब इसका जो कैमरा है वो काफ़ी अच्छा हो चुका है पहले के मुकाबले। अगर मैं आपको बताऊं तो काफ़ी मुझे इम्प्रूव देखने को मिला है, बिल्कुल अच्छा मुझे इसका देखने को मिला है। कुछ फ़ोटोज़ अगर मैं इसके आपको दिखाऊं तो कुछ वो इस तरीके की हैं। दोस्तों जैसे कि मैंने यहाँ पे एक फ़ोटो क्लिक किया है, तो, तो आप देख सकते हैं कि पहले के मुकाबले इसकी जो कैमरा क्वालिटी है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव देखने को मिली है। तो स्मूथनेस में फ़र्क तो जाता है, लेकिन पहले तो अगर मैं इसको नॉर्मल मोड में रखूँ तो मेरे को ढंग से दिखाई भी नहीं देती थी फ़ोटो। अब इसमें काफ़ी अच्छी इम्प्रूवमेंट मुझे देखने को मिला है और कुछ नए इसमें मैं मोड देखने को यहाँ पे मिल गए, जैसे कि डेको पिक यहाँ पे हो गया और टिप्स यहाँ पे देखने को मिल गई। तो दोस्तों फाइनली अगर मैं आपको बताऊं तो अगर आप इसका फुल रिव्यू चाहते हैं जिसमें कि मैं इसके फुल फीचर्स बताऊंगा, ऐसा आप इसका फीचर्स की एक अलग से सेपरेट वीडियो चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, क्योंकि हम ये वीडियो ज़रूर लाएंगे।
तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। तो दोस्तों अगर आप इसकी फुल रिव्यू की वीडियो चाहते हो और एक सेपरेट ही इसकी फीचर लोडेड वीडियो चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन आ जाए। दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपकी कोई भी क्वेरी हो या फिर कोई भी डाउट हो तो हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। तो दोस्तों हम मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।